नमस्कार दोस्तों मैं कुनाल और आप देख रहे हैं आपका अपना क्लास्मुन ग्यानवियन चलिए आज इस वीडियो में सीखेंगे क्लास 9 के एक्सराइज 14.2 का लास्ट कोश्चिन नमबर 9 बहुत इंपोर्टेंट कोश्चिन है और इस तरह के कोश्चिन्स आपके एक्ज 40 बैटरी बनाने वाली कंपनी है जो बैटरी बनाती है और 40 बैटरी का जो लाइफ है वो इस तरह से हमारे पास दिया हुआ है तो हमें बनाना है कंस्टर्ट ग्रूफ फ्रिक्वेंसी दिस्टिबिशन टेबल फॉर इस डाटा उजिंग क्लास्ट इंटरवल ऑफ साइज 0.5 पिस्तर्टिंग फॉं दॉप टू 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 पोइंट फॉइब ग्रूफ लेना है और हमें इस तरह से एक लास इंटर्वल बनाना है टू से लिखा रहा है आपको अपने क्लास इंटरवल लेना पड़ेगा यहां पर दिया हुआ है तो हम लोग इसके क्लाइंग लेते यह देखिए अब इस तरह से आप इस solution लिख लेंगे और यह तीन column बना लेंगे पहले column नहीं आपको लिखना है life of batteries in years ठीक है दूसरे में लिखना है आपको telemarks और तीसे में लिखना है frequency फिर इसके नीचे आपको बनाना है क्योंकि यहां पर कह रहा था एक dm2. 6.2.6 किसे मैं आएगा 2.5 से ज्यादा हो जाता है 2.6 में यहां पर हमने 1 लाइन ऐसे खीत लेना है फिर 3.5 2.5 3.5 यहां पिया पिर दिख रहा है यहां धिक 264.6 सबसे नीचे वाले मरे माख एगा 3030 गें यहीं लास्ट पयूंट में लेना तुछosप सबसे ऊपर वाले में 4.44 workforce इस वाले माझाईगा 377 इसमें आ जाएगा एसे फिर 3.2 3.2 उपर में आएगा 3.4 इसी में आना है 3.9 इसके नीचे आजाएगा तो अब देखिए यहां पर 4 हो चुका है तो five माइद हो जिते हैं ऐसे हो जाता है ठीक है फिर 3.2 3.2 इसमें आ जाएगा ये भी ऐसे हो जाना है थिक है तो हमने यह 3 column ले ली आप इसी तरह से बाकि भी करते हैं 3.2 3.2 इसमें आजायेगा 3.4 वो भी इसमें आएगा 3.3 ये उसमें आएगा यह, यह, यह हमने ले लिया, 3.2, यह भी इसी में आना है, ठीक है, फिर 2.6, 2.6, यह इससे उपर आ जाएगा, फिर 2.2 सबसे उपर आएगा, 3.8, 3.8 इसके नीचे आना है, 2.9 इस वाले रो में आएगा, 3.2, अब देखें, 3.2 इसमें आएगा, तो यह फिर ऐसे कर जाना है, फिर 3.5 इसके नीचे आएगा, अब 4.1, 4.1 इसमें आना है, 3.2 इसी में आएगा, फिर 3.0 वो भी इसी में आना है, 3.1 वो भी इसी में आना है, फिर 4.2, 4.2 यहाँ पर आ जाना है, फिर 3.5, 3.5 इस वाले में आना है, 4.6, 4.6 नीचे वाले में, 4.3 इससे उपर, 3.7, 3.7 किसमा आएगा, इस वाले रो में आ जाएगा, और 2.9, 2.9 यहाँ पर ऐसे हो जाएगा, ठीक, आप फिर 4.5 देखे, 4.5 यहाँ स्टार्ट हो रहा है, इस वाले में ले लेना है, फिर 3.7, 3.7 यह इसमें आ जाएगा, और 2.8, 2.8 इस वाले में आ जाना है, फिर 3.4, 3.4 इसमें आ जाना है, 3.6, 3.6 इसमें आ जाना है, ठीक, अब आप इसको count करके यहाँ पर लिख दीजे, तो यह सचों पहले में है, यह 2, हमने यह 2 लिख लिए, तो 5 और 1, यह 6 हो जा रहा है, 5, 5, 10 और 4, तो यह हो जा रहा है, 14 और 14, यह हो जा रहा है, 11, 5, 5, 10 और 1, 11, और यह हो जा रहा है, 4, और यह हो जा रहा है, 3. सब को प्लस करना, यह प्लस करने के बाद आना च तो यह जाता है 37 और 37 प्लस थ्री यह जा रहा है 40 और इस तरह से हमारा यह सदिया फाइनल आंसर यह हमारा कम्प्लीट हो गया उम्मीद है यह वीडियो आपको बहुत ही पसंद आए तो आप एसे लाइक की जिए अपने दोस्तों के साथ इसे सेर कीजिए और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते एक नए वीडियो के साथ इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद